हमारी संविधान सभा ने हमारे संविधान को ऐसा बनाया है ताकि वो हर स्थिति से निपट सके, किसी भी संकटकालीन स्थिति से अपने आप को, देश को बाहर निकाल सके। तो इसी संबंध में हम आज आपातकाल की दूसरी कड़ी की बात करते हैं, जिसमें हम बात करेंगे राष्ट्रपति शासन की और बात करेंगे वित्तीय आपात की। तो मैं अवतार राणा आपका स्वागत करता हूं Hans Vahini CLASSES में। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और हम बात करते हैं अनुच्छेद 356 से, जिसमें राष्ट्रपति शासन की बात कही गई है या हम कहें कि संवैधानिक आपात की बात करी गई है। तो जब राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो जाता है या हम कहें कि राज्य का शासन संविधानों के उपबंध के आधार पर नहीं चलता है, तो राज्यपाल ऐसा प्रतिवेदन राष्ट्रपति को देखकर या राष्ट्रपति को स्वयं 365 अनुच्छेद के तहत ये प्रतीत हो जाता है या यह लग जाता है कि भाई बिल्कुल इस राज्य में शासन संविधान के आधार पर नहीं चल रहा है, तो राष्ट्रपति वहां पर आपात मतलब संवैधानिक आपात की उद्घोषणा कर सकते हैं या राष्ट्रपति शासन लगवा सकते हैं, लगा सकते हैं, सॉरी, ठीक है। अब ऐसी उद्घोषणा 2 माह के भीतर भीतर दोनों सदनों से साधारण बहुमत के द्वारा पास होनी चाहिए। ऐसी उद्घोषणा 2 माह के भीतर दोनों सदनों के साधारण बहुमत से पास होना चाहिए। देखिए यहाँ पर मैंने 352 इसलिए लिखा है कि जो हमारा 352 है ना राष्ट्रीय आपात, उसको एक माह के अंदर अंदर पास होना चाहिए और वो भी विशेष बहुमत से। इसलिए मैंने इसको 352 को यहाँ पे कंपेयर करने के लिए रखा है कि भाई इसमें आपका एक माह है और साथ में विशेष बहुमत, साधारण बहुमत की जगह कौन सा बहुमत है, विशेष बहुमत, ठीक है, याद रखिएगा। और अगर हम कह रहे हैं कि राष्ट्रपति शासन जो 2 माह के भीतर भीतर पास हो जाता है तो उसको 6 माह तक क्या करा जाता है, जारी रखा जाता है और छः छः माह करके हर बार उसे मैक्सिमम 3 सालों तक, अधिकतम 3 वर्षों तक बढ़ाया जा सकता है। 3 साल तक के बाद उसको जारी नहीं रखा जा सकता। जबकि फिर वही बात आ जाती है कि अनुच्छेद 352 के तहत राष्ट्रीय आपात है ना, उसको आपको <clears throat> कोई सीमा नहीं है कि आप कितने दिन तक बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ आपका फिक्स है, 3 साल से ज़्यादा नहीं है, not more than 3 years, okay. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बात करते हैं कि ये राष्ट्रपति शासन इतना, मतलब जैसे बोलते हैं कि अभी तक के लगभग 132 बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है, तो ये राष्ट्रपति शासन इतना क्यों लग गया? तो जैसे जब मैंने कहा कि भाई जब भारत आज़ाद हुआ था 1947 में, या जब हमारा संविधान लागू हुआ था 1950 में, ठीक है, तब उस समय ज़्यादातर सरकारें केंद्र सरकार में और राज्य सरकार में कांग्रेस की ही हुआ करती थी, मतलब कांग्रेस का सपोर्ट किया करती थी या कांग्रेस की ही हुआ करती थी। तो उस समय इतना विवाद नहीं हुआ करता था केंद्र और राज्यों के मध्य में। जैसे जैसे समय बीतता गया, राज्य सरकारें बदलती गईं और कांग्रेस सेंटर में रही या कोई और भी सरकार आ गई, मतलब ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया कि भाई सेंटर में कोई और सरकार है, राज्यों में कोई और सरकार है, तो इस वजह से राष्ट्रपति शासन ज़्यादा लगाया जाने लग गया, ठीक है। और अब तक कितनी बार लग चुका है, लगभग 132 बार लग चुका है राष्ट्रपति शासन। और अगर हम कहें सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगा कहाँ है, तो पंजाब में लगा है जवाहरलाल नेहरू जी के समय 20 जून 1951 में पंजाब में सबसे पहली बार राष्ट्रपति शासन, ठीक है। और अभी तक, ठीक है, <clears throat> सर्वाधिक राष्ट्रपति शासन लगाने का श्रेय आपको इंदिरा गांधी जी को देना पड़ेगा। उन्होंने इक्यावन बार राष्ट्रपति शासन लगाया है, ठीक है। और ये फैक्ट कहीं इंटरनेट में आपको अलग भी मिल सकता है। तो इक्यावन बार क्या है, राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। और सबसे बार अधिक कहाँ पर लगा है आपका, मणिपुर में, आज तक की डेट में दस बार लगा है, मतलब और राज्यों में भी लगा है, लेकिन सर्वाधिक हमारे यहाँ कहाँ लगा है भाई, मणिपुर में राष्ट्रपति शासन अभी तक लगा है। अच्छा, जैसे हमने कहा था उस पिछले वीडियो में भी कि इंदिरा गांधी जी ने क्या है हमारे संविधान की थोड़ी सी हिस्ट्री बदलने की कोशिश करी। जैसे हमने कहा कि भाई बयालीसवें संविधान संशोधन में क्या हो गया कि काफ़ी कुछ चेंज हुआ था, जो आप वीडियो बता, बता बना रखा है मैंने। और मैंने आपको बताया था अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत कि आ, आ, जो आपका एक सौ उन्नीस सौ इकहत्तर के समय जो वार चल रहा था उस समय क्या आपातकाल लगा ही रखा था। साथ में आपका आंतरिक अशांति के आधार पर 1975 में फिर से क्या लग गया, आपातकाल लग गया। तो वही आंतरिक अशांति के आधार पर हमारा संविधान को क्या करना पड़ा, फिर संशोधित करना पड़ा, जिसमें चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा आपको आंतरिक अशांति का क्या करा गया भाई, क्या करा गया है, सशस्त्र विद्रोह, ठीक है, सशस्त्र विद्रोह करा गया, क्योंकि इंदिरा गांधी जी ने उसमें क्या कर दिया था, आपका आंतरिक अशांति के आधार पर लगा दिया था। चलिए वो तो बहरहाल आप देख लीजिएगा वीडियो। चलिए आगे बात करते हैं हम इन्हीं की, इन दोनों आपात की। तो हम बात करते हैं, ठीक है, मैंने ऐसा सब लिख रखा है, ठीक है, कि वित्तीय आपात। तो वित्तीय आपात क्या होता है कि जब देश में कोई वित्तीय संकट आ जाए या उसके किसी भाग में कोई भाई पैसे की बड़ी दिक्कत आ जाए, तंगी हो जाए, ठीक है, भारत में बड़ी तंगी आ रही, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई, मतलब अनकंट्रोलेबल है, ठीक है, तो राष्ट्रपति क्या करेंगे, वित्तीय आपात की उद्घोषणा कर सकते हैं। अच्छा, ये सब काम जैसे वित्तीय आपात की घोषणा है, या हम कहें कि भाई राष्ट्रपति वो क्या बोलते हैं, अनुच्छेद तीन सौ बावन लगाना है, तो मंत्रिमंडल की सलाह के बिना राष्ट्रपति ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ, अगर हमें आ, वो लगाना है आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपात, तो उसमें मंत्रिमंडल की लिखित सलाह चाहिए, लिखित, ठीक है। लेकिन इसको लगाने के लिए आपको लिखित सलाह नहीं चाहिए, केवल तीन सौ बावन में चाहिए लिखित सलाह। इसको लगाना है तो केवल मंत्रिमंडल राष्ट्रपति से कह सकती है कि भाई ऐसे ऐसी ऐसी हो गई है, आप लगा दीजिए, तो राष्ट्रपति आपका अनुच्छेद तीन सौ साठ लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन ऐसी उद्घोषणा ना ये दो माह के भीतर दोनों सदनों से साधारण बहुमत से पास होनी चाहिए। ठीक, अब देखिए तीन सौ बावन है भाई, क्या है, विशेष बहुमत से पास होना चाहिए। आपका राष्ट्रपति शासन है, साधारण बहुमत से पास होना चाहिए। और साथ में आपका ये है जो वित्तीय आपात, ये भी आपका साधारण बहुमत से पास होना चाहिए और दो माह के भीतर, राष्ट्रपति शासन भी दो माह के भीतर और तीन सौ बावन एक माह के भीतर। ठीक, तो ऐसा अगर पास हो जाता है तो ये अनिश्चित काल तक जारी रहेगा। ठीक है, अब देखिए तीनों में फर्क आ गया, किस किस में फर्क आ गया, ठीक, आपके तीनों में फर्क आ गया। तीन सौ बावन छः छः माह करके अनिश्चित काल तक एक महीने के अंदर पास कराना है, विशेष बहुमत से पास कराना है। तीन सौ छप्पन दो माह के अंदर पास कराना है, साधारण बहुमत से छः छः माह करके अधिकतम तीन वर्ष। और तीन सौ साठ पास कराना है साधारण बहुमत से और दो माह के भीतर, लेकिन छः माह का कोई हिसाब नहीं है, इसको अनिश्चित काल तक लगाया जा सकता है। और अभी तक ये मतलब वित्तीय आपातकाल एक बार भी नहीं लगा है। ठीक है, हमारे देश में भाई ऐसी स्थिति अभी तक नहीं आई है, ऐसा समझ लीजिए आप कि भाई देश में क्या लगाना पड़ जाए, वित्तीय आपात लगाना पड़ जाए। तो अगर आपसे प्रश्न पूछता है कि वित्तीय आपातकाल कितनी बार लगा है, तो कितनी बार लगा है, एक बार भी नहीं लगा है। ठीक, अच्छा, इस समय क्या होता है, वित्तीय आपातकाल के समय क्या होता है कि जो हमारे संघ सरकार हैं या जो भी हमारी राज्य सरकार हैं, उनके अधीन जितनी सेवाएं हैं, ठीक है, तो उनके अंतर्गत जो व्यक्ति काम कर रहा है उनके वेतन क्या है, काटे जा सकते हैं। इवन आपके राष्ट्र क्या बोलते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश, अन्य न्यायाधीश और हाई कोर्ट के अन्य न्यायाधीश वगैरह सबके वेतन क्या है, वित्तीय आपात के समय काटे जा सकते हैं। तो ठीक है, देखिए हम हमने अपने तीनों अनुच्छेद बता दिए हैं आपको दो वीडियो में, आपका तीन सौ बावन भी बता दिया है, तीन सौ छप्पन भी बता दिया है और तीन सौ साठ भी बता दिया है। ये बड़े इंपॉर्टेंट अनुच्छेद हैं, आप इनको पढ़िएगा, इनके प्रावधान देखिएगा। बाकी और कुछ डिटेल है वो आप मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं, बाकी आप ढूंढिएगा। ठीक है, और चलिए हम आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं और अगले टॉपिक हमारे अच्छे इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।